एक कश्मीर हिंदुस्तान का अभीन हिस्सा है कश्मीर हमारा है जहां हुए बलिदान मुकर्दी वो कश्मीर हमारा है ग्रे मंत्री का पत समालने के बाद एक्शन में अमिश्या जम्मु कश्मीर को लेकर शाह का बड़ा फैसला धारा 370 पर अमिश्या का चानक के दिमाग शाह की रनीती से स्यासत में हर कंप दरसल लोकसुबा चुनाओं में बीजेपी को देश की जनता का भरपूर समर्तन मिला है जिसके चलते पार्टी को एथ्यास्तिक चीत भी हासिल हुई है मगर जिस तरह से बीजेपी को जनता ने प्रचंद बहुमत दिया है उसके साथ ही मोदी सरकार टू से काफी उम्मीदे भी जुड़ी हुई है देश के विकास के साथ साथ इस बार कई ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर मोदी सरकार के आगे कई चुनोतिया है मगर कही न कहीं इस बार सबसे ज़्यादा चर्चा जम्मू कश्मीर से धारा 370 को हटाने की हो रही है और इसी के चलते प्येप मोदी ने अपने सबसे भरुसे मन दोस्त और बीजेपी के चानक कहे जाने वाले अमिशा को ग्रहमंत्री बनाया है मैं अमीत अनिल चंद्रसा इस्वर की सपड लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के प्रती सच्ची स्रद्दा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और खंडता अक्षोन रखूंगा यानि कि मोदिश तरकार में अमिशा की हैसियत नमबर दो की है ठीक उमीतों की मताबिक अब अमिशा पहले ही दिन एक्षन में नजर आए दरसल 3 जून को शा ने अपने मंत्राले के वरिष्ट अधिकारियों के बैटक बलाई जिसमें जम्मू कश्मीर के एजन्डे पर विस्तार से बाचीत हुई बैटक से जो संकेत निकल कर आ रहा है उससे साफ है कि हमिशा घाटी में पूरु ग्रहमंत्री सरदार वलबाई पटेल का एजन्डा लाओ करना चाहते हैं जब हमिशा ने मंत्राले में वरिष्ट अधिकारियों के बैटक बलाई तो तमाम एजन्सियों के लोग वहाँ पहुँचें राश्चिय सुरक्षा सलाकर रजी डोबाल, आईवी और रोचीफ, ग्रह सचिप समेत अन्य अफसर्थ हमिशा के साथ मौजूद थे इस दोड़ान सुरक्षे अजन्सियों ने अमिशा को घाटी में आतेंकियों से नेपटने के लिए नई पलान का सुझाव दिया अमिशा ने जबसे ग्रहवंत्राले का कारेवार सभाला है तबी से एक बार फिर उनुच्छे 370 और 35 एका मुद्दा चर्चा में आ गया है बतोर भादपा अद्दक्ष अमिशा लगातार इन दोड़ों मुद्दों पर आकरमक रूख अपनाते नजर आए है एक बार नरेंद्र मुद्दी सरकार बना दो अगले पांच साल के पहले देश बरसे से एक एक घुस पिठियों को चुन चुन कर निकालने का काम के ठाड़ी जब मुकस्मीर का बना हिस्सा पाकिस्तान के हाथ मेरे किसकी गलती है जड़ा बोलो किसकी गलती है कॉंग्रेस पा इतार म्हुद्र कॉंग्रेस पाइटी तिन सो सतर और भाग अक्ryपै क्रस मिदित दोनों के लिए ठीमेदार जवाअल लाल नेहरू और कॉंग्रेस पाइटी ओर नेशनल कन्फरेंस गारा 380 उपतना नहीं। सुत्रों के मताबिक अमिश्या इस जन्टे पर सरदार पठेल की नीतियु को आगे बढ़ाना चाहते हैं हलाकि 35 का मुद्दा भी सुप्रिम कोर्ट में हैं ऐसे में सरकार की ओर से सपस्ट किया गया है कि वो पहले सुप्रिम कोर्ट के फैसले का अंतिजार करेगी तब ही अपनी बात आगे रखी इसके लावा ग्रहमंत्री की बैटक को लेकर सुरक्षा एजन्सियों के ओर से कहा गया आगे सी साल उलोंने घाटी में 101 आतंकियों को मौत के घाट उतार दिया है जो हर महीने लगबग 20 का एवरेज है इसके साथ ही अब एक नई डॉप लिस्ट की तयारी भी की जा रही है जिसके बारे में नई ग्रहमंत्री को सुषना दे दी गई है इस लिस्ट में रियाज नाइकू और ओसमा का नाम भी शामिल है ना सिर्फ आतन क्योंकि हिट लिस्ट पर इस बैटक में चर्चा हुई बलकि एक जुलाई शेश्रू होने वाली अमर्नात यात्रा की सुरक्षा को लेकर भी विस्तार से रन्रीती बनाई गई है अब देखना ये होगा कि धारा 370 को लेकर ग्रैमंत्री अमिशास सुप्रम कोर्ट के फैसले का इंदिजार करेंगे या फिर वो अपनी रन्रीती के हिसास से इस मुद्दे का हल निकालेंगे युदुष्ट रुपाध्याय विके नियूज